Hello guys, I am back again with another exciting tutorial. So आज वाले वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ हेयर Roto के बारे में, ठीक है। तो हेयर Roto कैसे करते हैं वो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले देखते हैं फुटेज। फुटेज कैसा है वो आप देखो। तो जैसा कि ये वाला फुटेज आप देख रहे हो तो इसमें ज़्यादा कुछ मूवमेंट नहीं है, बस थोड़ा सा कैमरा नीचे की तरफ पैन हो रहा है और, और थोड़ा बहुत जो हवा चल रहा है इसकी वजह से जो, आ, सिंगल सिंगल जो हेयर्स है वो थोड़े बहुत मूव हो रहे हैं, ठीक है। तो ये जो शॉट है आप कह सकते हो कि बिल्कुल इजी सा शॉट है, थोड़ा बहुत मेहनत करना पड़ेगा आपको जो फाइन हेयर डिटेल्स है उसके लिए, बट इस टाइप का शॉट जो होता है वो ईजी ही कह सकते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये जो शॉट है देख के आप कह सकते हो कि आप ट्रैकिंग निकाल के ईजिली कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं, आ, यहाँ पे क्या करता हूँ, एक लेयर क्रिएट करूँगा क्योंकि हमको ट्रैक करना है। तो मैंने किया लेयर क्रिएट, ठीक है। अब मैं यहाँ पे बनाता हूँ शेप। तो सबसे पहले हेयर Roto में क्या करना होता है कि आप जो हेयर है तो हेयर का जो कोर होता है, कोर यानी कि ये आप कह सकते हो, कोर को सबसे पहले आप Roto करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे कोर सबसे पहले हम ट्रैक कर लेते हैं, कोर का Roto कर लेते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करने वाला हूँ, अभी ये वाला पोर्शन आपको करके दिखाऊंगा कि कैसे हम लोग कोर का Roto करेंगे, ठीक है। तो यहाँ से मैं बना लेता हूँ शेप, ठीक है। तो देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे कोर बना लिया। तो कोर आपको बनाना क्या है, बस जो भी आपका जिस तरह से आपको दिख रहा है वैसे आपको ड्रॉ कर देना है। अब इसको करते हैं हम लोग ट्रैक, ठीक है। तो मैं करता हूँ मोका ट्रैकर से ट्रैक, यहाँ पर मोका सेलेक्टेड थे कि मैं यहाँ पे हूँ तो पहले पीछे की तरफ ट्रैक कर लेता हूँ। अभी देखो क्या हो रहा है कि ये जब पोर्शन जो है ऊपर हो जाता हुआ दिख रहा है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो कि अगर ट्रैक सही जाए तो ठीक है, अगर ट्रैक नहीं सही जाता है तब फिर आप नीचे भी एक ऐसे यहाँ पे शेप ड्रॉ करके फिर ट्रैक कर सकते हो, बट यहाँ पे हमारा शेप सही जा रहा है तो रहने देते हैं, ठीक है। तो एक बार जब आपका ट्रैक हो जाए तो सब, अब आपको क्या करना है, अब आपको यहाँ पे इसको मेंटेन कर लेना है जहाँ पे भी छूट रहा है या फिर कुछ। तो उसके लिए क्या करना होगा कि जब भी आप ऐसा कुछ हेयर Roto कर रहे हो जहाँ पे कोर कर रहे हो तो ट्रैक करो, और एक बात का ध्यान रखो कि ट्रैक करने के बाद जब इसको ट्विक करना हो तो यहाँ से आप क्या करो, इस लेयर को एक्टिवेट कर लो जिस लेयर में आपका कोर है, ठीक है। मैं इसको नाम भी देता हूँ कोर।
ठीक है। अब यहाँ से क्या करूँ कि आप इस लेयर को स्टेबलाइज कर लो, जैसे कि मैं एक्टिव लेयर कर लेता हूँ। अब स्टेबलाइज हो गया, तो स्टेबलाइज हो जाने पे ये देखो आपको कैसा दिखेगा, देखो ध्यान से दिख रहा है। तो ये पोर्शन जो है वो मूव नहीं हो रहा है, ये पोर्शन मूव नहीं हो रहा है, बाकी सारे चीज़ मूव हो रहा है। तो एक बार मैं इसको थोड़ा प्ले कर लेता हूँ। ठीक है, तो अब देख रहे हो कि हमारा इस तरह से ये हमारा हो गया। अब यहाँ पे क्या करो, ये जैसे आप इसको सेलेक्ट कर लो अपने स्प्लाइन को, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे की लगा हुआ है। एक मिनट मैं इसका कलर चेंज करके दिखाता हूँ, शायद अच्छा से दिखे। ओ सॉरी, देख सकते हो यहाँ पे की लगा हुआ है। तो मैं क्या करता हूँ कि एक सबसे फर्स्ट वाले फ्रेम पे चला जाता हूँ, यहाँ पे की लगा देता हूँ, ठीक है। और सबसे लास्ट वाला फ्रेम पे चला जाता हूँ, नहीं अभी नहीं, यहाँ पे यहाँ तक आता हूँ और यहाँ पे की लगा देता हूँ और फिर लास्ट वाले फ्रेम पे की लगा देता हूँ। अब यहाँ पे क्या है कि ये वाला फ्रेम मैंने बनाया था, तो यहाँ पे शिफ्ट जेड से अगर मैं ऐसे शिफ्ट जेड एक्स करूँगा तो वो क्या होगा कि जंप करेगा direct key frame to key frame. देख रहे हो यहाँ से यहाँ डायरेक्ट। तो ऐसे आपको दिखा है कि कहाँ पे मूवमेंट हो रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, देखो यहाँ पे थोड़ा मूवमेंट है। तो क्या करना है, टी प्रेस करना है और थोड़ा सा बस इसको देखो इस तरह से आपका ये हो जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो थोड़ा बहुत, तो यहाँ पे इस तरह से कर दो। अभी देखो ये हमारा हो गया। अभी यहाँ देखो थोड़ा यहाँ पे ये हो गया। अब इस वाले की फ्रेम पे ये दोनों पे देख लेते हैं, ठीक है, फिर इस पे देख लेते हैं। तो इस तरह से हमारा ये चेक हो गया कि सही है। अब नेक्स्ट चीज़ क्या करना है कि जैसे कि हम लोगों ने तो ये तो ट्रैक किया था, अब हम ये सब छोटे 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 पोर्शंस भी बनाने होंगे, तो अब उसके लिए हम दोबारा से तो ट्रैक नहीं करेंगे। तो क्या है कि जैसा जिस मूवमेंट में ये जा रहा है, ये सब भी तो उसी से जुड़े हुए हैं, तो यही मूवमेंट में जा रहा है। तो आपको क्या करना है कि इस लेयर का एक डुप्लीकेट बनाना है। कंट्रोल डी आप प्रेस करो तो डुप्लीकेट बन जाएगा, इसको आप कर लो डिलीट, ठीक है। अब यहाँ पे इसको नाम दे दो आप, कुछ भी नाम दे दो, जैसे कि ये सब स्मॉल डिटेल्स है तो मैं एस स्मॉल डिटेल्स इसका नाम देता हूँ, ठीक है। एक और आप डुप्लीकेट बना लो एक और, और इसका नाम दे दो आप ओपन, ओपन स्प्लाइंस। तो स्मॉल डिटेल्स में हम लोग क्या करेंगे कि जो भी ये छोटे छोटे डिटेल्स दिख रहे हैं उसको बनाएंगे, और ओपन स्प्लाइंस में ये जो लंबा लंबा ऐसा दिख रहा है तो उसको सिंगल ओपन स्प्लाइन से क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो एक ही ट्रैक में सारा चला जाएगा, एक इसका मैंने ट्रैक किया उसी का डब्लू। अब स्मॉल डिटेल्स हम लोग करने वाले हैं तो उसको कैसे करेंगे देखते हैं। तो हमारा क्या करना है कि बस इसको कर देना है हम लोग को स्टेबलाइज। ध्यान रहे कि आपका जिसमें बना रहे हो वही सेलेक्ट एक्टिवेट होना चाहिए। तो स्मॉल डिटेल्स देखिए एक्टिवेट है, ठीक है। अब हम लोग बनाते हैं इसमें इस तरह से पॉली। तो जैसे कि ये वाला है तो इसको आप कैसे बनाओगे, इस तरह से। अब इसको सिंपली आप जैसे जैसे उसका मूवमेंट है आप उसको मूव कराते जाओ। तो जैसा कि आप देख सकते हो कि यहाँ मैंने इसको कंप्लीट कर लिया है। इस तरह से जैसे मूवमेंट है उसका मैंने बस उस तरह से उसको एनिमेट करता गया। अब यहाँ पे आपको ध्यान क्या रखना है कि इसका जो रूट होगा ये रूट एक जगह पे स्टिक करेगा, ये हिलेगा नहीं। उसका जो ऊपर का पोर्शन है वो आपको जैसे जैसे है वैसे एनिमेट करते जाना है, इसको वहीं का वहीं छोड़ देना है, ठीक है। तो जहाँ पे आपको ज़रूरत पड़े कि इस तरह से बेंड करना है तो यहाँ पे आप इतना पॉइंट को सेलेक्ट करके ऐसे यहाँ पे डब्लू प्रेस करके यहाँ से और उसके बाद इस तरह से ऐसे बेंड कर सकते हो जहाँ पे आपको ज़रूरत पड़े, ठीक है। तो इस तरह से आपको करना है। अब इसी तरह से इन सब जो छोटे छोटे डिटेल्स हैं उन सबको कर लेना है, ठीक है। जब ये सारे छोटे छोटे डिटेल्स इस तरह से आपको हो जाएंगे, ठीक है, तो अब बाकी आएगा आपका ये वाला जो जिस तरह से ये बड़ा बड़ा जो सिंगल पॉली करना है वो, जैसे कि ये हो गया आपका या फिर ये हो गया, इधर भी है इस तरह से, तो वो आपको करना होगा उसके बाद फिर। तो उसके लिए अब हमारा ओपन स्प्लाइन, तो ध्यान ये रखना है कि हम लोग को कोर डिफरेंट लेयर में रखना है, स्मॉल डिटेल्स डिफरेंट लेयर में रखना है, और ओपन स्प्लाइन तो एकदम बिल्कुल सेपरेट ही रखना है हम लोग को, क्योंकि ओपन स्प्लाइन हम लोग को सेपरेट सबमिट करना होता है। तो ओपन स्प्लाइन मैंने सेलेक्ट कर लिया, अब करता हूँ इसको बनाता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लो कि कहाँ पे आपको अच्छे से दिख रहा है, तो मैं जैसे यहाँ पे चाहता हूँ कि यहाँ पे मेरे को अच्छे से दिख रहा है। अब यहाँ पे गामा और गेन है, तो यहाँ को आप घटा बढ़ा के भी देख सकते हो कि कहाँ पे इसका पॉली है। अब देखो जैसे कि यहाँ पे नॉर्मल में ये चीज़ नहीं दिख रहा है कि कहाँ से कनेक्टेड है, तो यहाँ से आप कम करके देख सकते हो, अगर शायद दिख जाए, यहाँ बढ़ा के देख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से अब मेरे को यहाँ से बनाना है ओपन पॉली, तो ओपन पॉली बनाने के लिए सिंपल से स्प्लाइन लो, ठीक है। इस तरह से आप क्रिएट कर लो।
अब यहाँ पे इसका रूट है, जिसका जड़ है, तो यहाँ पर हम लोग ले जाके उसके बाद कोई और टूल सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। तो हमारा ये ओपन स्प्लाइन बन गया। अब करना क्या है कि इसको यहीं रहने देना है, जो एनिमेट करना है हम लोग को इतना का एनिमेट करना है। तो आगे बढ़ते हैं और जैसे जैसे हमारा मूवमेंट है वैसे वैसे बस इसको एनिमेट करते जाते हैं। ध्यान ये रखो कि इस लाइन को इसके मिडिल में रखना, ठीक है। तो मिडिल में आपको रखना है बस, और बस एनिमेट करते जाना है। देखो क्योंकि ये हमारा स्टेबलाइज है तो हम लोग को दिख नहीं रहा, बट अगर इसको हम नन करते हैं तो आप देखो हेयर भी ऊपर जा रहा है, हेयर भी नीचे आ रहा है उसके हिसाब से, ठीक है, इस तरह से। बट हम लोग का जब स्टेबलाइज होता है तो हम लोग को काम करने में थोड़ा इजी होता है। तो मैं इसको कर लेता हूँ एनिमेट फटाफट, तब तक आप वेट करो। हाँ, तो जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने इसको कर लिया है एनिमेट। अब देखो यहाँ पे इस तरह से थोड़ा बहुत कहीं पे आई थिंक सही है, सही है, सब जगह सही है। तो इस तरह से ये हमारा हो गया। अब क्योंकि ये हमारा पतला वो पॉली है तो इसको हमको देना होगा स्ट्रोक इसमें, तब जो, क्योंकि जैसे अगर आप अल्फ़ा देखो, यहाँ पे देखो अल्फ़ा, तो इस तरह से आपको अल्फ़ा दिखेगा, यहाँ पे इस पॉली का अल्फ़ा नहीं दिखेगा। तो इसमें हमको देना होगा स्ट्रोक। स्ट्रोक देने के लिए इस पर क्लिक करो, ठीक है, इस पर क्लिक करो, यहाँ पे ऑब्जेक्ट में जाओगे तो यहाँ पे नीचे में आपको स्ट्रोक भी दिखेगा। यहाँ पे आप अपने हिसाब से स्ट्रोक भी डाल दो। यहाँ पे मुझे लगता है कि टू होना चाहिए, तो इस तरह से मैंने डाल लिया टू, ठीक है। यहाँ पे मैंने लेयर पे थोड़ा बहुत ब्लर भी डाल दिया वन, ठीक है। यहाँ पे आप हर लेयर पे ब्लर डाल सकते हो। इस तरह से आपका ये हो गया। अब इसी तरह से सबको आपको कर लेना है। अब क्योंकि अगर मैं सब कुछ करके दिखाऊं तो काफ़ी लंबा हमारा ये ट्यूटोरियल हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने क्या किया है कि अभी मैंने कुछ Roto करके पहले से रखा हुआ है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा कि वो सारा फाइल्स का जो शेप है वो मैं लिंक के डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा और फिर आप वहाँ से डाउनलोड करके फिर देख सकते हो कि कैसे किया हुआ है, ठीक है। तो मैं दिखाता हूँ कि मैंने कितना किया है, क्या कर रखा है, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हो कि ये अब मेरा Roto किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से देख देखो आप ध्यान से इस तरह से, यहाँ पे जो स्मॉल डिटेल्स है वो है, फिर यहाँ पे जो ओपन पॉली है उसमें मैंने वो डाल रखे हैं, स्ट्रोक डाल रखा है। यहाँ पे आप देख सकते हो छोटा बहुत थोड़ा बहुत कुछ कुछ छूटे हुए तो वो आप खुद से कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे भी मैंने कुछ काफ़ी छोड़ रखे हैं, वो आप चाहो तो खुद से कर सकते हो। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि हम लोग को कुछ नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप गामा जब बढ़ाओगे तो यहाँ देखो आपको सारा चीज़ विजिबल होने लगा है, ठीक है। तो इस तरह से करके आप यहाँ पे ओपन पॉली से इस सबको Roto कर सकते हो आप। जहाँ पे नहीं दिख रहा है, जैसे यहाँ पे भी उस टाइम अच्छे से नहीं दिख रहा था, जैसे देखो रीसेट करने पे थोड़ा सा बढ़ाऊंगा गामा तो यहाँ पे प्रॉपरली सब दिख रहा है। तो इस तरह से आप जो भी छूटा हुआ है वो सब कर सकते हो। और ध्यान रखो कि हमेशा स्टेबलाइज करके काम करो, ठीक है। यहाँ पे आप अगर लेयर का भी देखोगे तो मैंने किस तरह से अरेंज किया है वो देख लो। यहाँ पे मैंने बॉडी किया था तो वो बॉडी के लिए अलग से लेयर लिया था, और सबको प्रॉपर नेमिंग आप दे लो, ठीक है। यहाँ पे मैंने दो कोर यूज़ किया, देखो एक कोर तो यहाँ पे हमारा इस ऊपर वाले के लिए है और एक कोर पीछे वाले के लिए, ठीक है। तो इस तरह से अब क्या है कि मैंने ऊपर वाले में किया था तो ये जो ऊपर का डिटेल्स है सारे इस वाले कोर के लेयर के मैं, मैंने डालते हैं, डुप्लीकेट बनाया था, बट इधर का हेयर का थोड़ा डिफरेंट होगा, इसलिए मैंने इधर के लिए अलग लेयर में ट्रैक किया, ठीक है। अब वही लेयर का मैंने डुप्लीकेट बनाया, उसमें ये स्मॉल डिटेल्स डाले, फिर उसमें भी ये वाला ओपन जो स्प्लाइन है वो डाला। जैसे कि यहाँ हमारा टू जो हुआ, ये टू हमारा ये वाला हो गया देखो उसके लिए, फिर उसका स्मॉल हेयर डिटेल्स ये टू हो गया, और हमारा ओपन पॉली जो था वो। तो इस तरह से आप कर सकते हो। अब इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, ठीक है, आप डाउनलोड करके उसके बाद आप प्रॉपरली देख लेना कि कैसे कैसे किया हुआ है। और हाँ, एक बात और कि ये जो फुटेज है, अगर मैं इसका क्या बोलते हैं सीक्वेंस अगर मैं डिस्क्रिप्शन में डालूँ तो काफ़ी ज़्यादा लंबा, काफ़ी ज़्यादा बड़ा फाइल है, लगभग एक जीबी का हो जाता है, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा कि मैं इसका वीडियो का जो एक्चुअल वीडियो मैंने जहाँ से डाउनलोड किया है उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देता हूँ। आप क्या करना है कि आप उसको डाउनलोड करके उसको न्यूक में ले जाके वहाँ से आप उसका सीक्वेंस फाइल निकाल लेना, ठीक है। ध्यान ये रहे कि मैंने एक से लेके दो सौ तक ही आ, रेंडर किया है, तो आप भी एक से लेके दो सौ तक रेंडर करो। उसके बाद उस फाइल को अपना Silhouette में ओपन करके उसके बाद क्या करना कि मेरा जो Silhouette फाइल है उसको इंपोर्ट कर लेना, ठीक है। ध्यान ये रखना कि एक से दो सौ तक का ही फ्रेम रेंज रखना न्यूक में रेंडर करते वक्त, ठीक है। तो ये वाला जो फुटेज था वो बहुत इजी फुटेज था, ठीक है। तो ये हुआ एक टाइप का हेयर Roto, इस टाइप का कैसे करते, फिर और भी मैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हेयर्स को करके दिखाऊंगा कि वो सब कैसे करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने इजी वाला चूज़ किया है ताकि आप लोग अच्छे से इसको समझ लो, ठीक है। फिर, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.